हर इंसान अलग होता है, हर इंसान का भाग्य उदय करने का रास्ता अलग होता है, हर रेमेडी हर किसी के ऊपर नहीं लगती है। तो आज ये जानेंगे कि किस तरीके से लियो लोग, लियो राशि वाले लोग अपना भाग्योदय कर सकते हैं और क्या रास्ता है इनके लिए अपनी विश पूरी करने का या अपना कोई भी प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करने का। तो आइए जानते हैं कैसे होते हैं लियो राशि वाले लोग और क्या करें क्या ना करें ये लोग। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं Anuranjini Gupta, vastu consultant, astrologer and numerology expert, और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं लियो के बारे में। एंड एक लाइन बोल दूं मैं, you hate a Leo, you love a Leo, but you can not ignore a Leo. चाहे प्यार करो चाहे नफरत करो, इनसे फर्क नहीं पड़ता। आप इतने इग्नोर करके दिखाओ, कर ही नहीं सकते इनको इग्नोर। सौ लोगों की भीड़ में भी एक लियो ये बताया था कि मैं लियो हूं, मुझे इग्नोर नहीं किया जा सकता। मैं ये नहीं कह रही कि ये अच्छे होते हैं ये बुरे होते हैं, ना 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 ना, मैं सिर्फ ये कह रही हूं कि ये दिखाई देते हैं, ये भीड़ में अलग दिखाई देते हैं। अब भीड़ में अलग दिखाई देने का मतलब ये नहीं कि ये शोर मचा रहे हैं कुछ, लेकिन ये कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं। मतलब लियो के अंदर वो खास पर्सनालिटी है या गॉड गिफ्टेड पावर है या क्या दिया है भगवान ने इनको, भगवान जाने, मुझे आज तक नहीं समझ में आ पाया कि अगर एक लियो शांत भी बैठा है ना तो भी लोग उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेंगे। एक लियो अगर शांत बैठा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, तो भी वो भीड़ में अलग पहचाना जाएगा। एक अलग पर्सनैलिटी, एक अलग करिश्मा लेकर अब पैदा होते हैं ये लोग। सीरियसली में कई बार आपको ये लोग बहुत ही ज्यादा टॉकेटिव दिखाई देंगे, बहुत लाउड दिखाई देंगे। ऐसे इंसान को तो हर कोई जान ही जाएगा। लेकिन कई बार ऐसे लोग बहुत ही शांत, बहुत सौम्य दिखाई देंगे, कुछ बहुत ज्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन तब भी तब भी आप लियो को पहचान लोगे, क्योंकि कुछ ना भी करें तो भी पहचाने जाते हैं। सूर्य है ना, कौन है इनका जो कारक तत्व, इनके बेसिकली जो राशि है इसका लॉर्ड है सूर्य। तो सूर्य चाहे मंदा हो चाहे हाई हो, वो पहचाना तो जाएगा ही, वो दिखाई तो देगा ही देगा। तो यही कारक तत्व लेकर ये पैदा हुए हैं। अब इनके अंदर ना एक डोमिनेटिव सा एक कैरेक्टर आपको दिखाई देगा। लियो राशि वाले लोग डोमिनेट करते हैं। जी हाँ, अब आप लियो राशि वाले और आप कहोगे अरे नहीं मैं तो डोमिनेट नहीं करता, मैं तो बड़ा सॉफ्ट हूँ, मैं तो बड़ा you know simple सा हूँ।
देखिए जी, सिंपल सी बात है, आप अपने आप से मत पूछो, अपने आसपास के लोगों से पूछ लो, आपको अपने बारे में जो गलतफहमी होगी ना वो रिजॉल्व हो जाएगी। यस, आप डोमिनेट करते हो, आप leo हो। आप एक leo हो कि कैसे कोई कह सकता है कि मैं डोमिनेट नहीं करता, मैं डोमिनेटिव नहीं हूँ। आप चाहे गुस्से से डोमिनेट करो, चाहे किसी को इमोशनली ब्लैकमेल करके डोमिनेट करो, बट आप कर डोमिनेट ही रहे हो। कान चाहे ऐसे पकड़ो चाहे ऐसे पकड़ो, पकड़ा कान ही जा रहा है, तो डोमिनेट तो आप कर रहे हो, that is for the sure. और आपको अगर लगता है आप इस बात से वाकिफ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं वाकिफ है तो अपनी फैमिली से पूछ कर देख लो कि क्या मैं डोमिनेट करता हूँ, वो बता देंगी आपको। अगर आपने ज्यादा डरा के नहीं रखा होगा तो बिल्कुल बता देंगे आपको कि हाँ जी आप डोमिनेट करते हो। तो बेसिकली आपका ये जो करिश्मा है, आपका ये जो डोमिनेटिंग नेचर है, वो कई बार तो आपको बहुत फायदे देकर जाता है आपके करियर में, आपकी लाइफ में, आपके you know आपके बिजनेस में, आपके जॉब में। लेकिन एट टाइम्स कई बार ये डोमिनेटिंग नेचर, जब कोई आपसे डोमिनेट ना हो पाए तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए रेस्टलेसनेस का कारण बन जाता है। तो सबसे पहले तो मैं इन लोगों को बोलती हूँ, इनका नेम नंबर जरूर करेक्ट होना चाहिए कि ये एक प्रॉपर तरीके से आप राज चलाने आए हो भाई, राजा का नेम नंबर करेक्ट होना चाहिए जिससे कि उसका राज प्रॉपर तरीके से चल पाए, ठीक है। साथ में आप अपने हाथ में यूरुग्वे कार्नेलियन ब्रेसलेट जरूर डालें, क्योंकि यूरुग्वे कार्नेलियन ब्रेसलेट आपको वो एक शक्ति देगा जिससे कि आप अपनी जो इतनी इमेंस पावर है आपके अंदर, इतनी इमेंस एनर्जी रिसीव करते हो आप leo होने की वजह से, उनको सही तरीके से बैलेंस कर पाओ, अपने करियर में ज़्यादा ऊंचाई पर जा पाओ, ज़्यादा फोकस कर पाओ अपने काम में, क्योंकि कई बार फोकस हिलता है, है ना, हिलता है ना। और साथ में हो सके तो पांच धारीदार कार्नेलियन टम्बल्स, धारीदार समझना, धारीदार कार्नेलियन टम्बल्स अपने घर के साउथ में रख दो और तत्व शुद्धि धूप बत्ती, इक्यावन जड़ी बूटियों वाली धूप बत्ती से घर में धूनी करो, जिससे कि जो भी नेगेटिविटी है ना घर में वो क्लीन आउट हो और आपका इमोशनल बैलेंस ठीक रहे, साथ में आपका वो जो राज चलाने वाला आपका सिस्टम है वो बना रहे। आप डोमिनेट ज्यादा ना कर दो किसी को, इतना करो कि सामने वाला आपकी रिस्पेक्ट करे, बात माने और इज्जत करे, जो कि आप डिजर्व करते हो अनडाउटेडली। अगर आप leo हो तो आप वो आप कैरी करके लाए हो ना, you know आपने वो कैरी किया हुआ है पीछे से, आपको इज्जत मिलेगी ही मिलेगी, that is for the sure. लेकिन कई बार वो इज्जत बेइज्जती में बदलने लग जाती है। अगर ऐसा हो रहा है सिर्फ और सिर्फ तब तब आपको ये जो मैंने बताया आपको धारीदार कार्नेलियन टम्बल्स अपने घर में रखने की जरूरत है, ठीक है। रख के देखो and just tell me after 45 days कि आपके साथ क्या रहा, क्या रिजल्ट आए आपको ये टम्बल्स अपने घर में रखने के बाद और ये ब्रेसलेट पहनने के बाद।
साथ में चाहे कुछ करना या मत करना, लेकिन तत्व शुद्धि की धूप बत्ती से अपने घर में धूनी जरूर देना 45 दिनों तक। और in fact it's not that कि 45 दिनों बाद, अगर 45 दिनों तक आपको फायदा दिखाई देता है तो इसको कॉन्टिन्यूस रखना, ठीक है। It will be beneficial for everyone in your family, बहुत ज्यादा इंपैक्टफुल है ये। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं चलती हूँ, मैं आपसे मिलूंगी किसी और वीडियो में। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।